सुप्रभात बच्चों, प्रत्येक व्यक्ति को अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए एक लक्ष्य मीन्स गोल की ज़रूरत होती है। अपना लक्ष्य निर्धारित करके ही कोई भी व्यक्ति अपने जीवन में सफलता प्राप्त कर सकता है। तो आज जो मैं आपको पाठ पढ़ा रही हूँ, आपका स्पर्श पाठ्य पुस्तिका का पाठ तीन, Everest meri shikhar yatra। इस पाठ में लेखिका बचेंद्री पाल ने अपनी Everest विजय की रोमांचक पर्वतारोही यात्रा का वर्णन किया है। तो सबसे पहले हमें बचेंद्री पाल जी का परिचय जानने होगा। तो सबसे पहले हम उनका परिचय देख लेते हैं। तो बचेंद्री पाल जी का जन्म उत्तराखंड के चमोली ज़िले में बम्पा गांव में 24 मई उन्नीस सौ चौवन को हुआ। बचेंद्री अपनी मां हंसादेई नेगी और पिता किशन सिंह पाल की तीसरी संतान है। पिता पढ़ाई का खर्च उठाने में असमर्थ थे, मतलब इनके पिता की इतनी कंडीशन नहीं थी कि वो इनको पढ़ा सकें। अतः बचेंद्री को आठवीं से आगे की पढ़ाई का खर्च सिलाई कढ़ाई करके जुटाना पड़ा। दसवीं पाठ करने के बाद बचेंद्री के प्रिंसिपल ने उनसे पिता को उनकी आगे की पढ़ाई के लिए सहमत किया। बचेंद्री ने ऐसी विषम स्थितियों के बावजूद संस्कृत से एमए और फिर बीएड की शिक्षा हासिल की। लक्ष्य के प्रति इसी समर्पण के भाव ने इन्हें Everest पर विजय पाने वाली पहली भारतीय पर्वतारोही होने का गौरव दिलाया। मतलब इन्हें पढ़ने का शौक था, लेकिन इनके पिता की ऐसी कंडीशन नहीं थी कि वो उनको पढ़ा सकें। फिर भी उन्होंने संस्कृत से एमए किया, बीएड किया अपनी मेहनत के बल पे और लक्ष्य प्राप्ति के लिए। बचेंद्री को पहाड़ों पर चढ़ने का चाव बचपन से ही था, मतलब पहाड़ पर चढ़ने की ये बचपन से ही शौकीन थी। जब इनका भाई इन्हें पहाड़ पर चढ़ने से रोकता था और इनके छः साल छोटे भाई को पहाड़ पर चढ़ने के लिए उकसाता था, तब बचेंद्री को बड़ा ही बुरा लगता था। उनका भाई क्या करता था, इनको तो चढ़ने से मना करता था पहाड़ पे, और जो छोटा भाई था इनसे उम्र में छोटा था उसको बोलता था कि तुम चढ़ो, तो इन्हें बड़ा बुरा लगता था। वह सोचती थी कि भाई यह क्यों नहीं समझता कि जो काम छोटा भाई कर सकता है वह उसकी यह बहन भी कर सकती है। लोग लड़कियों को इतना कोमल नाजुक क्यों समझते हैं। मतलब इनके मन में जो भाई है वो भेदभाव डाल देता था कि भाई को तो आगे पहाड़ पे चढ़ने के लिए उकसाता था और इनको मना करता था। तो इनके मन में एक बात बैठ जाती थी कि लड़कियों के साथ इतना भेदभाव क्यों किया जाता है और उनको इतना कोमल और नाजुक क्यों समझा जाता है। बहरहाल पहाड़ों पर चढ़ने की उनकी इच्छा बचपन में भी पूरी होती रही। चूँकि इनका परिवार साल के कुछ महीने एक ऊंचाई वाले गांव में बिताता था और कुछ महीने पहाड़ के नीचे तराई में बसे, मतलब नीचे वाला जो स्थान होता है, एक और गांव में थोड़े दिन तो ये लोग ऊंचाई वाले स्थान पर रहते थे गांव में और थोड़े दिन नीचाई वाले स्थान पर रहते थे। जिस मौसम में परिवार नीचे तराई वाले गाँव में आ जाता था। उन महीनों में स्कूल जाने के लिए बचेंदी को भी पाँच छः मील पहाड़ की चढ़ाई करनी और उतरनी पड़ती थी। इस समय इनकी इच्छा पूरी हो जाती थी, क्योंकि जब ये नीचे की तराई वाले स्थान पर रहते थे ना जिन दिनों तो इन्हें स्कूल जाने के लिए ऊपर जाना पड़ता था तो इनकी इच्छा पूरी हो जाती थी ऊपर चढ़ने की। इधर बचेंदी की पढ़ाई पूरी हुई, उधर इंडियन माउंटेन फाउंडेशन ने Everest अभियान पर जाने का साहस रखने वाली महिलाओं की खोज शुरू की। बचेंदी इस अभियान दल में शामिल हो गई और ट्रेनिंग के दौरान बचेंदी 7500 मीटर ऊँची मान चोटी पर सफलतापूर्वक चढ़ी। मतलब अगर इंसान अपना लक्ष्य निर्धारित कर दे तो कोई भी विषम परिस्थिति आ जाए तो भी वो आगे बढ़ सकता है। अगर उसमें कुछ करने की चाह हो तो वो ही बचेंदी पाल ने किया। इतनी परिस्थितियाँ आई कि उनके पिता उनको पढ़ा नहीं सकते थे, उनके भाई भी उनको अप्रिशिएट नहीं करते थे किसी भी काम के लिए, लेकिन फिर भी उन्होंने आगे जाके सफलता प्राप्त की। किसके बल पे? क्योंकि उन्होंने अपना एक लक्ष्य निर्धारित कर लिया था। कई महीनों के अभ्यास के बाद आखिर वह दिन भी आ गया जब उन्होंने Everest विजय के लिए प्रयाण किया। क्या है, कुछ दिनों बाद उनकी ये इच्छा भी पूरी होने लगी। बचेंदी ने Everest विजय की अपनी रोमांचक पर्वतारोहण यात्रा का संपूर्ण विवरण स्वयं ही कलमबद्ध किया है। मतलब उनकी जो यात्रा थी उसका पूरा वर्णन उन्होंने खुद ही लिखा है। ये जो आप पाठ पढ़ रहे हो ना, ये सारा उनने उन्होंने बचेंदी पाल ने खुद ही वर्णन किया है इस यात्रा की, कैसे वो ऊपर चढ़ी, क्या क्या विषम परिस्थिति आई, कैसे वो ऊपर गए, तो सारी या क्या क्या परेशानी आई, दिक्कत आई, उसका सारा वर्णन किसने किया है, बचेंदी पाल ने। प्रस्तुत अंश उसी विवरण में से लिया गया है। यह लोमहर्षक अंश बचेंदी के उस अंतिम पड़ाव से शिखर तक पहुंचकर तिरंगा लहराने के पल पल का बयान करता है। अब कोई भी काम इतना आसान तो नहीं होता कि हमें तुरंत सफलता मिल जाए। तो ये जब Everest पे चढ़ी तो, तो इनके साथ बहुत सारे लोग भी थे, क्या क्या बीच में घटनाएं हुई, आगे जाने पर इन्हें सफलता मिली या ना मिली, वो सारे एक एक पल का वर्णन इन्होंने अपनी पुस्तक में किया है। इसे पढ़ते हुए ऐसा लगता है मानो पाठक भी उनके कदम से कदम मिलाता हुआ सभी खतरों को खुद झेलता हुआ Everest के शिखर पर जा रहा हो। अब बच्चों हम लोग भी इसको पढ़ रहे हैं तो हमने देखा तो है नहीं कि Everest पे वो कैसे चढ़ी थी, लेकिन उन्होंने इस तरीके से अपनी लेख में लिखा है जिससे कि हमें ऐसा लगता है कि हम घर बैठे ही उनकी यात्रा का आनंद ले रहे हैं या फिर उनके साथ साथ हम चल रहे हैं। तो बच्चों आज मैं आपको इतना ही पढ़ाऊँगी, आगे के लेसन में मैं आपको शब्दार्थ दूँगी इसके और आगे का पाठ पढ़ेंगे। धन्यवाद।